हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल GURUKUL TUTION में। तो आज के इस वीडियो में हम कंटिन्यू कर रहे हैं class 9 का chapter number 1, that is number system. तो अर्लियर वीडियोस में हमने देखा था कि कैसे हम किसी भी रिपीटिंग रेशनल नंबर को फ्रैक्शन के सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि 0.999 कैसे 1 के बराबर है। जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे टू सिंपलेस्ट फॉर्म तो क्या होगा, इसका वैल्यू 1 के बराबर होगा। अब वो कैसे होगा, वो जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो पता चल जाएगा। टिल देन यदि आपको मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल बटन को प्रेस कर सकते हैं, जिससे कि आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। और मेरे हर एक वीडियोस को लाइक करके मुझे सपोर्ट करें, जिससे कि मैं आगे भी इस टाइप के कंटेंट्स आपके लिए लाता रहूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं और इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो प्रोसेस में यहां पर भी कोई डिफरेंस नहीं आने वाली है। यदि आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो I will request you all to watch that videos. इससे क्या होगा कि आपको इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में कहीं पर भी परेशानी नहीं आएगी। तो कुछ साधारण से स्टेप्स हैं, जैसे कि पहले स्टेप में मैं क्या करता हूं, हमेशा सपोज कर लेता हूं। ओके, ये रेशनल नंबर को मैं सपोज कर लेता हूं in terms of variable, that is x is equal to 0.9999, okay, to infinitive. ठीक है, अब क्या करते हैं, अब हम क्या करते हैं तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इसका लेंथ ऑफ पीरियड कितना है। इसका लेंथ ऑफ पीरियड कितना है, 1 है। क्यों? क्योंकि रिपीटिंग डिजिट कितने, कितना है, एक ही है, वो क्या है, 9 है। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसमें मल्टीप्लाई करूंगा 10 से on both side, multiplying by 10 on both side. तो जैसे ही मैं 10 से दोनों साइड में मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा, x को 10 के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो 10x मिलेगा, इसमें तुम 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो 9 क्या हो जाएगा, होल पार्ट में आ जाएगा 9 पॉइंट, और रिमेनिंग जो डेसिमल एक्सपेंशन होगा वो जैसे का तैसे लिखा जाएगा। ओके, एक डिजिट बस होल पार्ट में आ जाएगा। तो अब मैं क्या करूंगा, सो अगला स्टेप होगा, ये पहला जो हमारा इक्वेशन है दिस, इसको मैं क्या करूंगा, इससे सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। So I will write Subtracting first from second, दूसरे से मेरे को सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो जैसे ही मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, देखो 10x को तुम x के साथ सब्ट्रैक्ट करोगे तो तुमको मिलेगा 9x, और इसको जब तुम इसके साथ सब्ट्रैक्ट करोगे तो डेसिमल के बाद वाले सारे डिजिट्स क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे, और ये इसको तुम इससे सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या मिलेगा, 9 मिलेगा। और x का वैल्यू तुम यदि फाइंड करोगे ना तो 9 divide 9 that will be equals to 1। ठीक है, तो this will be our simplest form, इसीलिए hence 0.99999 is equals to 1 मैं बोल सकता हूं। So in this way we solve this question. आगे के वीडियोस में भी हम इस टाइप के क्वेश्चंस पे ही डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद जैसे ही ये टॉपिक खत्म होगा तो इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि रेशनलाइजेशन हम कैसे करते हैं। ओके, उसके बाद हम कुछ लॉ ऑफ इंडिसेस के रूल्स जानेंगे। Okay, there are quite some more topics to be covered in this chapter, तो स्टे कनेक्टेड। ये मैं पूरा का पूरा चैप्टर में कंप्लीट करने वाला हूँ आपके लिए, और ये पूरा कंप्लीटली फ्री कोर्स है, तो आप इसको फ्री में देख सकते हो और मेरे से जुड़े रह सकते हो। मैं पूरा का पूरा Class 9 का सिलेबस को कवर करने वाला हूं और इवन की क्लास 10 का भी कोर्सेज कंटिन्यू कर रखा हूं। तो जो भी बच्चे क्लास 10 के इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरे साथ कनेक्ट होकर के सारे के सारे टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं। और यदि मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल बटन को प्रेस कर देना, जिससे कि आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशन तुमको मिलते रहेंगे। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, जिससे कि मेरे को मोटिवेशन मिलती रहेगी और आगे भी मैं इस टाइप के वीडियोज़ आप सभी के साथ शेयर करता रहूँगा। Okay, so till then take care, thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।